नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं SSC GD के एडमिट कार्ड के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपको SSC GD का Admit Card Download करना है। पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप समझाया जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको SSC GD का Admit Card Download करना है। तो आपको बता दें, SSC GD का Admit Card Download करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहां पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में यह सर्च करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज आएगा। यहां पर जो सबसे ऊपर वेबसाइट देखने को मिल रही है, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों यहां पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो आप देख पाएंगे SSC GD Admit Card 2023 Download. इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और इस पोस्ट को आपको ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहां पर जब दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो आप देख पाएंगे SSC GD Admit Card 2023 direct link. आप यहां पर अपने रीजन के सामने लिखे हुए क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने Admit Card ओपन करने के लिए कुछ क्रेडेंशियल आपसे मांगी जाएगी। तो आपको क्या करना है, यहां पर अपने रीजन के सामने लिखे हुए क्लिक here पर क्लिक कर देना है। क्लिक here पर क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। यहां पर आपको नीचे की ओर आना है, I have read and instructions carefully पर क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहां पर आपको अपने रजिस्ट्रेशन आईडी और इस बॉक्स में आपको अपने माता का नाम डालना है। उसके बाद यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैलेंडर ओपन हो जाएगा। कैलेंडर में से आपको क्या करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी उसे आपको यहां से सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करने के बाद आपको सर्च स्टेटस पर क्लिक करना है। सर्च स्टेटस पर क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने पेज आएगा। यहां पर आपको आपकी बेसिक डिटेल्स देखने को मिलेगी। उसके साथ ही आप जब नीचे की ओर आएंगे तो आपको यहां पर टिक करना है और click here to print your admit card पर क्लिक कर देना है। अब यहां पर आपको दो बटन देखने को मिल रहे हैं, इनमें ज्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर आप ऊपर वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो हिंदी इंस्ट्रक्शंस के साथ आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा और नीचे वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो इंग्लिश इंस्ट्रक्शंस के साथ आपका Admit Card Download होगा। तो आप किसी पर भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों आप click here to print your admit card पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपका एडमिट कार्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा।
ये थी पूरी जानकारी SSC GD admit card download करने को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप डेफिनेटली लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।